बॉट बॉर्णिंग बीबल क्या आलचाल है I hope तुम बढ़िया कर रहे हो कि अपने ट्रीडिंग में आज है सैटरी का दिन और आज जैसे की पता है हम लोग जो है अलग-अलग टॉपिक्स कवर करते हैं ट्रेडिंग के रिलेटेड तो एक भाई ने कॉमेंट में पूछा था कि क्यों तुम जो है सैलिंग करते हो option selling rather than option buying तो भाई अच्छा सवाल है क्यों मैं option selling भी करता हूँ rather than option buying क्या उसका reason है और सबसे पहली बात इतना बड़ा जो myth है option buying को लेके की option buying में ही कम पैसे लगते है option selling में बहुत जादा पैसे लगते जब तक तुम जादा पैसे नहीं है तुमारे पास तब तब तुम जो है option selling भी कर सकते हो मैं बता दू तुम लोग को यह चीज की भाई जितना option buying में तुम capital रखते हो ठीके overall capital लगता है उतना ही option selling में भी लगता है और कैसे लगता है सब जो है detail में समझाऊंगा क्यों मेरे लिए option selling सही है और क्यों तुम्हे option selling करना चाहिए मैं यहापर biased opinion नहीं दूँगा तुम्हें मैं कर चुका हो option buy option buy रह चुका हो मैं उसके बाद मैं तुम्हें बोल रहा हूँ ऐसा नहीं है कि मैं कभी option buying नहीं किया हूँ पहले मैं option buyer ही था बार में option selling में आया मैं क्यों मैंने shift किया वो मैं सब तुम लोग को पाज बताऊना तो शुरू करते हैं यह video बीना time waste हो तो इसके पहले कि हम लोग यह video start करें मैं को एक सवाल करना है तुम सबसे अगर तुम्हें option buying और option selling में choice मिले कि मैं को option selling करना या option buying करना है और सबसे पहली बात capital जो है amount overall capital तुम्हें सीम लग रहा हो तो तुम क्या तो वह stop loss हमेशा hit हो जाते थे और वह कैसे होते थे मैं तुम लोगों बताता हूं for example मैंने कोई भी लो जो है option का उसको फोड़ा सा buffer रखके मैंने वहां पर अगर stop loss रंग देता था और bank nifty का spot के सबसे भी वहीं पर stop loss पड़ता था bank nifty spot जो है अपना low नहीं तोड़ता था लेकिन option अपने low पहले ही तोड़ देता था यह काफी बार में इसाथ होता था और मैं guess कर रहा हूं कि भाई यह तुमारे साथ भी बहुत बार हो चुका होगा option जो है अपने low पहले ही तोड़ दे रहे और bank nifty spot जो है अपना low करने के बाद तो फिर और जादा दुक होता था और दूसरी बात अगर मैं बैंक निफ्टी स्पॉर्ट के लिए वेट करता था कि वह अपना लो तोड़े फिर मैं ऑप्शन अपना जो है काटू तब तक जो है लॉस काफी बड़ा हो जाता था कभी कभी जो है बड़ी- जब तक बैंक निफ्टी स्पॉर्ट अपना जो है लो नहीं तोड़ता ऑप्शन जो है अपने हाइस भी नहीं तोड़ते मैं बहुत बार देखा हूं और काफी बार ये भी देखा हूं कि अगस लो मुमिंट आ रही है एक छोटी जी स्पाइक आरही है बैंक निफ्टी में तो जाके जो है stop loss हिट नहीं होता अगर मैं buffer रखू तो हलका हिट करके आ जाता है थोड़ा सा एक दो पॉइंट तीन पॉइंट पाश पॉइंट से बच जाता हूं मैं बहुत बार बचा हूं ऐसा कि ऑप्शन जो है अपना लो नहीं तोड़ा और बैंक निफ्टी भी अप पांच हजार रुपए से पंदराजार अगर इंदमनी जा रहे हो तो बाराजार पंदराजार रुपए लगते रहेंगे और वह भी अगर तुम थर्श्डेश को कर रहे हो ऑप्शन बाइंग तो वो टाइम पे थोड़े प्रीमियम जादा होते राइट तो अब चीज यह ह पैसे में कर रहे हो तो пад कि तुम क्या आप प्चस बायंग बाइंग बट मेरे इसाब से एक पचा-थाजार त्व बंदि के पास हो ने ही चाहिए अगर वो option buying कर रहा हो अब मैं option selling जो करता हूँ वो कितने रहता हू Miller Cup option selling करने में एक lot 30 झार के उपर लगते निए अगर मैं hedge kids buy करता हूं और वह हैजे जला है थोड़े मैं थोड़े से लिए अब में को बताओ एक लॉट में अठरा हजार तक ब्रॉडाउन आता है गया अफकॉस नहीं आता भाई इतना बड़ा तो आता भी नहीं है डेली का हम लोग स्टॉप लोग अगर पांचों से हजार रुपे का भी लेते हैं तो भी जो है अठरा बार में को कंटीनूज होना पड़ेगा मेरा जो ब्रॉडाउन का जो कैपिटल है वो इरोड होने के लिए और एक लॉट बचने के लिए अब सबसे पहली बात कि भाई डिसिप्लेन रहना पड़ते हैं ऑप्शन में अभी अगर तुम और तुम कैपिटल लगते भी हो तुमारे अंदर कभी ना है ब्ुरी कैपिटल से कर देता एंव और कंट्वेनेंश आ जाता है अब पूरे कैपिटल तुम लगतेओ जिस दिन चो है तुम है तुम पूरा कैपिटल लगते हो ना भाई उसी दिन नहीं लॉस हो जाता है तो सीन कैसा ना भाई इसमें आटोमेटिकली तुम्हें का आoure या क्योंकि तुम्हारे पास कोई choice ही नहीं है तुम एक lot ही sell कर सकते हो बट option buying में कहीना कहीना तुम option जादा जो है खरीदने की capacity रखते हो और सबसे पहली बात तुम्हें stress free trading करनी है या तुम्हें stress के साथ trading करनी है तुम्हारे उपर depend करता है और काफी लोग बोलते है न unlimited उस में को बता देना भाई किस दिन तुमने ये किया है actual में वो profit जो है realize किया उतना बड़ा तुम जो है अपना risk reward follow करो simply अगर तुम option selling करके भी risk reward follow कर पा रहे हो और option buying भी कर रहे हो तो अगर तुम risk reward सही से follow कर पा रहे हो देखो option buying में ना गलती है अगर तुम कर रहे हो ना mistake हो वहाँ पे तुम अगर गलतिया कर रहे हो ना तो भाई वहाँ पे गलतिया बहुत महंगी पड़ती है ये कभी भी याद रखना मैंने option buying करके देखा है automatically तुम जो है option selling करोगे तो discipline भी हो जाओ के तुम्हारे stop losses hit नहीं होगे probability तुमारे side है time decay तुमारे side है इतने सारे तुमा एक बात सोचके देखो में पर 10 लाग रुपे capital है for example तो मैं कितना option buying कर सकता हूं एक लाग दो लाग तीन लाग उसके उपर मैं position handle भी नहीं कर पाऊंगा क्यूंकि उसमें बड़ा loss भी होगा और बड़ा profit भी होगा और बड़ा loss तुमारे risk management के हिसाब से आएगा नहीं अग मेरी बात कहने की यह है कि तुम्हारे side पे probabilities आता है तो अब तुम्हारे हाद में भाई कि तुम्हारे option buying करना या selling करना capital सीम लगता है देखो बात यह ना यह focus नहीं करना चाहिए कि मैं option buying करूँ या option selling करूँ सबसे पहले तुम sport में ना सही हो ना try करो अगर तुम sport पे सही ह क्या होता था मालों option buying में मेरे साथ की मेरा direction सही रहता था लेकिन option के DK के वज़े से मेरा stop loss हिट हो जाता था और बान में जो है option भागना start करते तो इस वज़े से क्या होता था मेरा direction तो सही होता था लेकिन मैं profitable नहीं बन पाता था तो वो अगर तुम्हारे साथ हो रहा है कि option spot में जो है अगर bank nifty spot या nifty spot में तुम सही हो रहे हो और option buying करके तुम्हें loss हो रहा है क्योंकि option DK के वज़े से जैसे मैंने बोला कि stop loss पहले ही हिट हो जाता है उस वज़े से तो भाई तुम एक बात option selling के side पर try करके तो देखो 50,000 के उपर लगते नहीं है मेरे एक lot करने के automatically discipline probability और इतने सारे सीज़े time DK वगेरा तुम्हारे side हो रहे है इसी वज़े से मैं option selling ही करता हूँ मेरे option buying करके देखिए में को नहीं जम रहा तो simple सी बाते भाई जो जम रहा है वो करो में option buying जमती है तो करो तुम अगर एकदम जादा discipline बनते हो चाहँ पर तुम पता है कि ने मैं एक ही lot करूँगा विल्कुल भी rules नहीं तोड़ता एकदम जादा discipline हो तो option buying तुम ज़रूर कर सकते हो बट मैं तो prefer यहीं करता हूँ हमेशा कि मैं option selling करूँ तो I hope ये video तुमें अ होता है कल थोड़ी व्लोग शायद फोड़ी सी लेट हो सबकी है बट लेट सी मैं शूट करके जल्दी से जल्दी ही ट्राइ करूँ हा कि मैं दालू उस तो और मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और लाइक शेया सब्स्क्राइब जलूरू कर देम